हेलो प्यारे मित्रों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का पैरामेडिकल के number one channel study with Ritesh में। तो दोस्तों आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल रहेगी उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो बिहार, यूपी, झारखंड पैरामेडिकल 2022 की तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों आज की इस क्लास में हम लोग जीके के महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे। जी हाँ दोस्तों, जीके के महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे और ये क्वेश्चन आपके 2022 एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है स्टूडेंट, यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, भारत का अट्ठाईसवां राज्य है। चलिए बताना है भारत का अट्ठाईसवां राज्य है गोवा, छत्तीसगढ़, उत्तरांचल या झारखंड। जल्दी से जवाब दीजिएगा बच्चों, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। तो वेरी गुड, भारत का अट्ठाईसवां राज्य कौन सा है? तो ये है झारखंड। तो यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन डी, देन आपका आंसर सही है। ठीक है, अब देखिए बच्चों, झारखंड की बात आई है तो एक प्रश्न पूछ लिया जाता है कि झारखंड बिहार से कब अलग हुआ, है ना। ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है कि झारखंड जो है, बताइएगा झारखंड बिहार से कब अलग हुआ? झारखंड बिहार से कब अलग हुआ था बच्चों? तो ये ध्यान में रखना है कब हुआ था। तो ये हुआ था 15 नवंबर 2000 ईस्वी को। कब हुआ था? 15 नवंबर 2000 ईस्वी को। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट। चलिए बच्चों, अगला प्रश्न आ चुका है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान क्या है? यानी क्षेत्रफल की दृष्टि से हमारा देश भारत कौन से स्थान पे है? पहले स्थान पे है, तीसरा, पांचवा या सातवां? जल्दी से बताइएगा प्यारे बच्चों, बहुत ही मजेदार वाला क्वेश्चन है, है ना, बहुत ही सिंपल प्रश्न है। तो वेरी गुड, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी, देन आपका आंसर सही है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का जो स्थान है बच्चों वो सातवां है, है ना। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से पहले स्थान पर कौन सा देश है, बताइए तो क्षेत्रफल की दृष्टि से पहले स्थान पर कौन सा देश है बच्चों? पहले स्थान पर कौन सा देश है? हाँ जी, जल्दी से बताइए पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो वेरी गुड, आप में से अधिकांश बच्चे आंसर करेंगे रूस। ठीक है, रूस हो जाएगा, है ना। और दूसरे स्थान पर कौन सा देश है? कनाडा है बच्चों, है ना। और तीसरे स्थान पर कौन सा देश है? ये है चीन। ठीक है, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से पहले स्थान पर रूस है, है ना। सेकंड नंबर पे कौन है? कनाडा है। और थर्ड नंबर पे कौन है? चीन है। और भारत का जो स्थान है बच्चों वो क्या है? सातवां है, आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट।
चलिए स्टूडेंट, अगला प्रश्न आ चुका है, वह नदी जो भारत और नेपाल के मध्य सीमा बनाती है। बच्चों कौन सी नदी है जो भारत और नेपाल के बीचों बीच सीमा बनाएगी, है ना? कोशी नदी है, गंडक नदी है, काली नदी है या तिस्ता नदी है? जल्दी से जवाब दीजिएगा। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर सी यानी काली नदी, देन आपका आंसर सही है। ठीक है, हाँ जी, काली नदी जो है ये भारत और नेपाल के मध्य सीमा बनाती है। अच्छा, अगर आपसे प्रश्न ये पूछता है कि कौन सी नदी भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा बनाती है, देन क्या आंसर करते बच्चों बताइए तो? कौन सी नदी, जी हाँ दोस्तों, कौन सी नदी भारत और पाक के मध्य सीमा बनाती है, है ना, भारत और पाक के मध्य सीमा बनाती है, जल्दी से बताइए, मध्य सीमा बनाती है, कौन सी नदी हो जाएगी? कौन सी नदी भारत पाक के मध्य सीमा बनाती है? तो ये है बच्चों सिंधु नदी। कौन सी नदी है? सिंधु नदी है। ठीक है, और सिंधु नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है, कोई बता सकता है? उद्गम स्थल क्या आप लोग बता सकते हैं कि इस नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है, यानी यह नदी कहाँ से निकलती है? तो बच्चों इसका उद्गम स्थल है कहाँ है? मानसरोवर झील। ठीक है, मानसरोवर झील से निकलती है। ठीक है, पूछ लेता है, है ना, नदियों का उद्गम स्थल पूछ लेता है। जैसे एक बार पूछा था आपके एग्जाम में गोदावरी नदी, है ना, बताइए तो गोदावरी नदी का भी जान लेते हैं हम लोग, पूछा गया है गोदावरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो यह है बच्चों कहाँ से है गोदावरी नदी का उद्गम स्थल, बताइए। हाँ, तो इसका भी याद रख सकते हैं आप लोग कहाँ से है, तो यह है नासिक के निकट से, है ना, नासिक के निकट से, नासिक के निकट से निकलती है। ठीक है बच्चों, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए स्टूडेंट, अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है, गोवा, झारखंड, उत्तरांचल या त्रिपुरा। जल्दी से बताइएगा क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा हो जाएगा? तो वेरी गुड, यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन ए, देन आपका आंसर सही है। ठीक है, अब यदि मैं आपसे ये पूछूं, ये तो था क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है, अगर मैं पूछूं क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है, बताइए तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य बताइए, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा हो जाएगा भारत का बच्चों? तो ये हो जाएगा राजस्थान हो जाएगा। ठीक है, राजस्थान। ठीक है, तो ये तो बात थी बच्चों राज्य की। अगर केंद्र शासित प्रदेश के बारे में पूछे कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश, बताइए, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा हो जाएगा? तो जी हाँ दोस्तों, ये कौन सा हो जाएगा आपका? तो ये हो जाएगा जम्मू कश्मीर, है ना, जम्मू एंड कश्मीर हो जाएगा। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश बताइए, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा हो जाएगा क्षेत्रफल की दृष्टि से, है ना? हाँ, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश तो ये हो जाएगा बच्चों लक्षद्वीप, ठीक है, लक्षद्वीप हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, बात आई है लक्षद्वीप की, तो एक प्रश्न पूछा था कि लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी होती है, है ना, लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी होती है बता सकते हैं? लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या, है ना, तो ये कितनी होती है बच्चों, याद रखिएगा ये होती है थर्टी सिक्स। कितनी होती है? थर्टी सिक्स होती है, आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए बच्चों, अगला प्रश्न आ चुका है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? चीता, उल्लू, मोर या तोता? जल्दी से बता दीजिए बच्चों, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? हाँ जी, तो वेरी गुड, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर सी यानी मोर, देन आपका आंसर सही है, ठीक है। तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। अगर मैं आपसे पूछूं भारत का राष्ट्रीय पशु, बताइए बताइए तो जल्दी से, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा हो जाएगा बच्चों, कौन सा हो जाएगा बताइए? भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा हो जाएगा? बाघ। जी हाँ दोस्तों, बाघ हो जाएगा, ठीक है। ठीक इसी प्रकार से अगर मैं पूछूं राष्ट्रीय फूल, है ना, राष्ट्रीय फूल कौन सा हो जाएगा? तो जल्दी से जवाब देना है बच्चों, राष्ट्रीय फूल कौन सा हो जाएगा बच्चों? आप सभी जानते हैं कौन सा हो जाएगा, कमल हो जाएगा, ठीक है, कमल हो जाएगा। और राष्ट्रीय वृक्ष की बात करें, है ना, राष्ट्रीय वृक्ष की, तो जल्दी से बताइए भारत का राष्ट्रीय वृक्ष, है ना, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा हो जाएगा? तो जी हाँ दोस्तों, बरगद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बरगद हो जाएगा। देखिए प्रश्न आता है ऐसा, ठीक है। और भारत का राष्ट्रीय फल, जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रीय फल की बात करें तो ये कौन सा हो जाएगा? तो राष्ट्रीय फल आपका आम हो जाएगा, ठीक है। तो ये सभी प्रश्न आपको याद रखने हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए बच्चों, अब अगला प्रश्न आ चुका है, एक रुपए का नोट जारी करता है कौन? जारी करता है State Bank of India, Reserve Bank of India, वाणिज्यिक बैंक या भारत सरकार? जल्दी से बताइएगा बच्चों, आप लोगों ने एक रुपए का नोट देखा होगा पुराने जमाने में, अभी भी मिलेगा कहीं कहीं, है ना, आपके पास भी हो सकता है। तो ये जो एक रुपए का नोट है ये कौन जारी करता है? तो जी हाँ दोस्तों, कौन जारी करता है? Reserve bank of India. तो यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर बी, देन आपका आंसर सही है, ठीक है। अब एक प्रश्न ये भी पूछ लेता है कि बच्चों ये जो एक रुपए का नोट होता है ना, इस पे हस्ताक्षर किसका होता है? प्रश्न ऐसे पूछ लेगा कि एक रुपए, है ना, एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है बताइए, किसका सिग्नेचर होता है बच्चों?
हाँ जी, किसका हस्ताक्षर होता है? तो बच्चों ये होता है वित्त सचिव का। किसका होता है? वित्त सचिव का हस्ताक्षर रहता है एक रुपए के नोट पे। ठीक है बच्चों, हाँ जी। और इसे कौन जारी करता है? Reserve bank of India. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्न में से किस तट की रेखा सबसे लंबी है? किस तट की रेखा सबसे लंबी है? केरल, तमिलनाडु, उड़ीसा या आंध्र प्रदेश? जल्दी से बताइए बच्चों। देखिए बच्चों एक चीज मैं बताऊंगा यहाँ पे आपको। देखिए प्रश्न ये है कि किस तट की रेखा की लंबाई सबसे अधिक है। हाँ जी, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, आंध्र प्रदेश। कैसे होगा ध्यान से समझना है। देखिए अगर आपसे प्रश्न ये पूछता है बच्चों कि भारत का कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी तटीय रेखा की लंबाई सबसे अधिक है, बताइए तो। भारत का ऐसा राज्य है ना, भारत का ऐसा राज्य जिसकी तटीय रेखा की लंबाई सबसे ज्यादा हो, भारत का ऐसा राज्य कौन सा है बताइए जिसकी तटीय रेखा की लंबाई सबसे अधिक है, जिसकी तटीय रेखा की लंबाई सबसे अधिक है। हाँ जी, तटीय रेखा की लंबाई सबसे अधिक है, कौन सा राज्य है? तो वो है बच्चों गुजरात। कौन सा राज्य है? वो है गुजरात राज्य। ठीक है, और अगर आपसे ये पूछे कि भारत का सबसे लंबा दूसरा तटीय रेखा वाला राज्य है, यानी पहले नंबर पर तो गुजरात है, लेकिन दूसरे नंबर पे कौन सा राज्य आ जाता है? आंध्र प्रदेश आ जाता है, है ना। तो अब बताइए यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार तो भैया गुजरात है नहीं, है ना, तो आंसर क्या होगा? आंध्र प्रदेश ही होगा, है ना। तो भारत का ऐसा राज्य जिसकी तटीय रेखा की लंबाई सबसे अधिक है तो ये गुजरात हो जाएगा। और फिर भारत का सबसे लंबा दूसरा तटीय रेखा वाला राज्य कौन सा हो जाएगा? आंध्र प्रदेश हो जाएगा। और भारत का सबसे छोटा, है ना, भारत का सबसे छोटा जो तट की रेखा की लंबाई वो किसकी है बताइए तो। अगर प्रश्न ऐसे पूछता है कि भारत में, है ना, सबसे छोटी तटीय रेखा की लंबाई किसकी है, भारत में सबसे छोटी तटीय रेखा की लंबाई किसकी है, हाँ जी, तो वो कौन सा हो जाएगा? गोवा हो जाएगा। ठीक है, तो भारत में सबसे छोटी, है ना, सबसे छोटी तटीय रेखा की लंबाई, सबसे छोटी तटीय रेखा की लंबाई, तो ये गोवा हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए आई होप आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए स्टूडेंट, अगला प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक औद्योगिकृत राज्य है, यानी भारत का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल स्टेट कौन सा है इन चारों में से, यानी जहां इंडस्ट्रीज वगैरह ज़्यादा होती हैं, पंजाब, गुजरात, बंगाल या महाराष्ट्र, है ना। आपको बताना है भारत का सर्वाधिक यानी सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रियल वाला जो राज्य है वो कहाँ है, कौन सा है। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी महाराष्ट्र है, देन आपका आंसर सही है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट।
तो चलिए बच्चों, अगला प्रश्न है, भारत में कौन सी भाषा सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाती है? तो भारत में है ना, इन चारों में से कौन सी ऐसी भाषा है जो सबसे अधिक बोली जाती है लोगों के द्वारा? सिंधी, कन्नड़, कश्मीरी या तेलुगु? जल्दी से बताइएगा बच्चों, है ना, इन चारों में से कौन सी भाषा भारत में अधिक बोली जाती है लोगों के द्वारा? तो वेरी गुड, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी यानी तेलुगु, देन आपका आंसर सही है, ठीक है। तो बच्चों भारत में तेलुगु बोलने वाले लोगों की प्रतिशत क्या है? 7.19% है, ठीक है, है ना। तो ये आपको याद रखना है। अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत में कौन सी भाषा सबसे अधिक बोली जाती है, फर्स्ट नंबर पे कौन सी भाषा है जो सबसे अधिक बोली जाती है, तो ये है बच्चों हिंदी, है ना, हिंदी है। और हिंदी कितने प्रतिशत लोगों के द्वारा बोली जाती है, तो ये भी याद रखना है 41.1%, ठीक है। और सेकंड नंबर पे कौन सी भाषा आ जाती है जो भारत में अधिक बोली जाती है सेकंड नंबर पे, तो वो है बंगाली, है ना, बंगाली है बच्चों। और ये बंगाली कितने प्रतिशत लोगों के द्वारा बोली जाती है, तो ये भी आपको याद रखना है 8.11%, ठीक है। और जो है तेलुगु जो है बच्चों इन चारों में से सबसे अधिक बोली जाती है, यानी सिंधी, कन्नड़, कश्मीरी देख रहे हो ना, इनके कंपेयर में तेलुगु जो है सबसे अधिक बोली जाती है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट। तो चलिए बच्चों, आज की इस क्लास का ये लास्ट क्वेश्चन रहने वाला है। क्वेश्चन है, मदुरई का मीनाक्षी मंदिर स्मारक है, यानी मदुरई में एक मंदिर है बच्चों, कौन सा मंदिर? मीनाक्षी मंदिर, है ना। तो ये मंदिर जो है कि स्मारक है किस वंश का? चोल वंश का, चेर वंश का, पल्लव वंश का, या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चों जल्दी से बता दीजिए। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर ए यानी चोल वंश का, देन आपने सही आंसर दिया है, ठीक है। तो मदुरई का जो मीनाक्षी मंदिर स्मारक है किस वंश का है? तो चोल वंश का है, ठीक है। अब इस मंदिर के निर्माता कौन है बच्चों? तो ये थे पांड्या राजा। कौन थे बच्चों? पांड्या राजा थे, ठीक है, पांड्या राजा, ठीक है।